तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। हमारे मेकट की बॉडी में कुछ तो प्रॉब्लम हो रही थी, तो जो हमारी कैट है अपने रियल फॉर्म में आती है और रियल फॉर्म में आने के बाद है ना वो हमारे मेकट को बचाने की कोशिश करती है। एक बात और बता दूं, मैं कैट बोलूँ या टाइगर बोलो समझ जाओ, क्योंकि एग्जैक्टली वो कौन सी क्लैन की है पता नहीं चलता। कभी वो कैट जैसी लगती है, कभी टाइगर जैसी लगती है। वैसे बोला भी जाता है कि भाई टाइगर, कैट, शेर ये सब है ना एक ही खानदान के लोग यहाँ पर है, तो बोल सकते कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो जैसे उसने पहले बचाया था ना, फिर से हमारे मेकट को बचाने की पूरी कोशिश यहाँ पे करती है। ईश्वर अजीब अजीब सा रिएक्शन होता है, जैसे कि एक सिंबल अपीयर हो जाता है, जो सिंबल है ना दो हिस्सों में डिवाइड होता है। एक हिस्सा हमारे मेकट की बॉडी में जाता है और दूसरा हिस्सा अपने टाइगर की बॉडी में जाता है। जो देखकर मास्टर भी कहता है एक सेकंड ये चल के आ रहा है, I really don't know, मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार ऐसा कुछ यहाँ पे देखा है। वो जो टाइगर, वो टाइगर है क्या? अरे मुझे ऐसा लगता है, तो नौकर भी कहता है शांत हो जाओ, मुझे ऐसा लगता है वो जो टाइगर है ना कुछ बड़ा खतरनाक यहाँ पर है, उसके बारे में कुछ भी उल्टा सीधा मत बोलो वरना हमारे पे मुसीबत आएगा। कुछ देर बाद टाइगर अपने नॉर्मल फॉर्म में आ जाती है, हमारे मेकअप की बॉडी भी शांत हो जाती है। मास्टर भी लाइक चलो यार डिसाइपल की जान यहाँ पे बच गई। और ये सारे प्रोसेस के चक्कर में उसका लेवल अप हो चुका था। पहले दो जुएल यहाँ पे थे, अब दो के बदले ना तीन जुएल यहाँ पे बन चुके हैं। मास्टर भी देख के खुश यहाँ पे था। अब आते अगले दिन जब हमारा मेकअप जा रहा था, वो भी कहता मास्टर जी ओके ठीक है अब मुझे जाना पड़ेगा। वो भी कहता हाँ तो घुटने पे मत रहे, जल्दी से जा, जाने में लेट हो गया, टाइम ख़त्म हो गया, एकेडमी में एडमिशन भी नहीं मिलेगा। ये भी कहता मास्टर टेंशन मत लो, आपका जो मकसद आपका सपना ना एक दिन में पूरा करके रहूँगा। मास्टर के आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो भी कहता जा जल्दी वरना तुझे रोक लूँगा। ये भी कहता कि ठीक है बाय, ध्यान रखिएगा, इतना बोल के निकल जाता है। मास्टर को बहुत ज़्यादा याद आती है। नौकर भी कहता है जब इतना ज़्यादा प्यार है ही, इतना याद आ रही है तो मैं जाने दो, रोक लो यार, अगर आप रोक लोगे ना वो रुक जाएगा। तो मास्टर भी कहता है अरे यार लेकिन अपने फ़ायदे के लिए मैं उसको रोकना नहीं चाहता कि उसका फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट है, मेरे पास रह कर ना कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर दुनिया में जाएगा, दुनिया घूमेगा ना तो बहुत कुछ यहाँ पे उखाड़ पाएगा। तो नौकर भी कहता है ओम हो आपको कब से इतना प्यार हो गया उससे। ये भी कहता है अबे साले मेरे को ताना ही मारने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। बाद में हमारा मेकअप ही निकल जाता है। मनी मन सोचता है चलो यार बढ़िया है, I don't know कैसा, लेकिन कल मेरा लेवल अप हो गया और तीन तीन Jewel Master की पावर मेरे पास आ चुकी है। हाँ रही बात, हमारी कैट ने हेल्प किया था, ये हमारे मेकअप को नहीं पता क्योंकि हमारा मेकअप तो बेहोश यहाँ पे था और मास्टर ने या फिर उसके नौकर ने हमारे मेकअप को नहीं बताया क्योंकि उनको टेंशन यहाँ पे था कि कैट ना जाने कौन है, कहाँ से आई है और क्या क्या कर सकती है, इसके लिए कुछ बताया ही नहीं। अपना सफ़र पार करता है और फाइनली चौदह दिन के सफ़र के बाद ना आ जाता हूँ फाइलाई सिटी के अंदर, जो देखता है कि ओ माई गॉड ये फाइलाई सिटी भाई मेरे टियोंग लोंग सिटी से तो न जाने कितना ज़्यादा बड़ा यहाँ पर है, उससे दुगना चार गुना ज़्यादा बड़ा है भाई, मानना ही पड़ेगा। जैसे सिटी घूमता है ना थोड़ा सा जलन भी होता है कि बाप रे इसके मुकाबले मेरा तो भाई बहुत ही ज़्यादा छोटा है, आई I mean mean, मेरा सिटी बहुत ही छोटा है। टेंशन यहाँ पे मत लो, एक दिन इतना कमाल का बनूंगा, इतना कमाल का बनूंगा कि मैं अपने देश को, अपनी सिटी को खुद यहाँ पे सुधार सकूँ। रही बात मेरी शंगुआन, उसने बोला था वो तीन दिन बाद यहाँ पर आएगी, तो जब तक वो नहीं आती है मेरे पास जो तलिस्मैन है ना, मैं तलिस्मैन यहाँ पे बेचता हूँ। तो एक स्किल स्टोरिंग पैलेस के अंदर यहाँ पे आता है, जहाँ से कोई स्किल वगैरह बाय कर सकता है, जहाँ पे बेच भी सकता है। ये भी देखता है बाप रे ये पैलेस कितना ज़्यादा बड़ा है, हमारे देश का जो राजा है ना, राजा का पैलेस भी इतना ज़्यादा बड़ा ये बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है। चलो यार I don't know यहाँ पे मुझे कौन सा स्किल मिलेगा, कोई बढ़िया सा मिल जाए तो मज़ा आ जाए। तभी एक लड़का निकलता है और कहता है अरे यार अंदर एक बीस्ट यहाँ पर है किंग लेवल की, शिट यार उसके पास स्पेस की पावर यहाँ पे थी, मैंने सोचा भाई उसके द्वारा कोई स्किल मिल जाए तो मज़ा आ जाए, लेकिन भाई नहीं मिल पाया क्योंकि किंग लेवल का बीस्ट यहाँ पे था ना। हमारा मैं कहता भी like oh my god king level का बीस्ट इनके पास है, भाई मानना पड़ेगा ये तो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है, अब मुझे एक बार ट्राई मारना है। तो ये जाता है तो सामने से बोला भी जाता है भाई तुझे क्या चाहिए, ये भी कहता है मैंने सुना आपके पास कोई किंग लेवल का बीस्ट है जिसके पास स्पेस की भी पावर है, तो मुझे भी एक बार ना ट्राई मारना है। तो देखो ऐसा है कि एक बीस्ट रहेगा, तुम्हारा काम है बीस्ट के पास जाना और बीस्ट के साथ लड़ाई करो या बातों से समझाओ, तुमको जो करना है वो करो और बीस्ट को भाई पटा लो, अगर बीस्ट पट गया वो तुमको स्किल देगा। हाँ तो ही हमारा मेकअप भी ट्राई मारना चाहता था, पटाना चाहता था, वो भी कहता पटाना चाहते हो तुमको भाई एक चांस का एक लाख यहाँ पे देना पड़ेगा। हमारा मेकअप भी कहता है एक लाख भाई कुछ ज़्यादा नहीं मांग रहे हो क्या, नॉर्मली दस या बीस हज़ार में तो हो जाता है। वो भी कहता है यार वो सब छोटे मोटे बीस्ट रहते हैं, ये किंग लेवल का बीस्ट है, अगर तुमने पटा लिया और तुमको जो स्पेस की एबिलिटी मिलेगी वो तगड़ा यहाँ पर रहेगा। हमारा मेकअप भी कहता है पहले मेरे पास वैसे एक लाख है तो नहीं, लेकिन मेरे पास ये तलिस्मैन है, एक की कीमत पचास हज़ार है, मैं तुमको दो तलिस्मैन दे सकता हूँ, चाहिए तो और भी दे सकता हूँ। वो भी कहता हूँ माई गॉड भाई ये तलिस्मैन तो बड़ा कमाल का लग रहा है, रुको पहले मैं अपने सीनियर से मिल के आता हूँ, जब तक तुम जाके एक बार इन्हें पटाने की कोशिश करो। तो हमारा मेकटर कमरे के बाहर आता है और जैसे बाहर आता है वैसे ही कमरे का और से आइडिया लग जाता है कि बाप रे अंदर सच्ची में किंग लेवल का बीस्ट यहाँ पर है, मुझे बाहर से ही आइडिया लग रहा है। जैसे अंदर यहाँ पे जाता है तो बोर्ड पे डिटेल में लिखा हुआ था कि सिल्वर एम्पायर सिलेक्शन फैल्कन, ये उसका पूरा नाम है, और उसके पास खाली स्पेस की नहीं बल्कि वाइंड की भी एबिलिटी यहाँ पर है, और वो बड़ बड़ी खतरनाक है जिसके चक्कर में उसको बर्ड ऑफ डिस्ट्रक्शन भी माना जाता है। हमारा मेकर टेबल एक नाइस बर्ड के मतलब बर्ड के पास वाइंड की भी एबिलिटी है, और जैसे कमरे के अंदर जाता है एक छोटा सा बर्ड यहाँ पे था, तो हमारा मेकर टेबल है भाई नाम इतना खतरनाक है भाई, बातें इतनी खतरनाक है, एबिलिटी इतनी कमाल की है, लेकिन देखने में कितना छोटा यहाँ पर है। सच्ची में यार मुझे तो इससे देख के डर भी नहीं लग रहा, ये तो मेरी कैट से भी बहुत ज़्यादा छोटी यहाँ पर है। तभी उसके पास क्या क्या एबिलिटी थी वो सारी एबिलिटी है ना सामने लिखी हुई थी, अगर तुमने पटा लिया उनमें से कोई सी भी एबिलिटी तुमको मिल सकती है। ये भी कहता चलो यार मैं एबिलिटी लेने पर ध्यान देता हूँ, तो उसके लिए मुझे अपना जो जुएल पावर है ना जुएल पावर यूज़ करनी चाहिए। ये जैसे जुएल पावर यूज़ करता है भाई वो जुएल पावर लगती ही नहीं है उसको, क्योंकि वो भी कोई एबिलिटी यूज़ करती है स्पेस की और अपने पास है ना जुएल पावर आने ही नहीं देती। तो हमारा मैं कहता भी लाइक फक यार मानना पड़ेगा, देखने पे बहुत छोटी यहाँ पर है लेकिन रियलिटी में बड़ा दम यहाँ पर है। उतने में अपनी जो कैट है ना वो कैट उस पर चिल्लाने लग जाती है और कैट की आवाज़ सुन के भाई ये सच्ची में डरने लग जाती है। फिर कैट उसके पास आती भी है, उसको टपली भी मारती है। भाई टपली खा के बेचारी रोने लग जाती है। फिर कैट और भी ना जाने अपने लैंग्वेज में क्या क्या उसको चिल्लाती है। तो वो सारी की सारी बातें सुनने के बाद कहती है ओके ठीक है, अपने लैंग्वेज में, और हमारे मेकटर को दे देती है एक नहीं बल्कि दो दो एबिलिटी है, एक है स्पेस की एबिलिटी और दूसरी वाइंड की एबिलिटी। हमारा मेकटर भी लाइक वाओ भाई मुझे कुछ करना ही नहीं पड़ा, सारा काम भाई अपनी कैट ने कर लिया और मुझे एक के बदले दो यहाँ पे मिल गया। चलो यार बहुत ही बढ़िया है कैट, यार तुम तो बड़ी कमाल की हो, कई बार तुम मुझे यहाँ पे बचा लेती हो। हाँ लेकिन मैंने भी अपनी ज्वेल की पावर यूज़ कर ली थी। हाँ तो मैं भी बड़ा थक चुका हूँ, लगता है पावर रिकवर करने के लिए मुझे दो चार दिन के लिए आराम करने के लिए जाना पड़ेगा। ये जैसे बाहर आते हैं वही बंदा आता है और कहता है ये लो भाई हमने तुम्हारा सारा तलिस्मैन यहाँ पे ले लिया, बदले में चार लाख पचास हज़ार टोटल हो गया और हमने एक लाख यहाँ पे माइनस कर लिया है वो ट्राई मारने का। बड़े थके थके लग रहे हो, लगता कोई एबिलिटी यहाँ पे नहीं ना मिली। हमारे मेकटे को मिल चुकी थी, वो भी नहीं बताता, कहता हूँ कि ठीक है बाय, बाद में कभी आऊँगा। वो भी कहता और तलिस्मैन मिला ना हमारे पास आइएगा। जैसे हमारा मेकटा जाता है सामने से प्रिंसेस आती है जो एक मर्द के साथ घूम रही थी, वो भी कहती है साले तू बहरा है क्या, तुझे सुनाई नहीं देता, निकल जा यहाँ से। तो हमारा मेकटा भी देखता है ओ हो ये तो वही कमीनी प्रिंसेस है, याद है राजा ने बोला था कि मेरी बेटी भी है ना एकेडमी में एडमिशन यहाँ पे लेगी, तो आ गई साली कुत्ती की बच्ची, आज भी ऐसी को ऐसी है। हेलो मेरी प्रिंसेस कैसी हो, हमारे बीच की जो शादी है ना अभी तक कैंसिल हुई नहीं है ऑफिशियली, लेकिन तुम किसी और मर्द के साथ यहाँ पे घूमे जा रहे हो। तो जो दूसरा मर्द यहाँ पे था वो भी कहता है क्या शादी, अच्छा तुम्हारे फियांसे है क्या, फक क्या दूर हटो मुझसे। वो भी कहता है कि नहीं नहीं अरे नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये लड़का नल्ला यहाँ पर है, मेरे बाप ने शादी तय कर दी थी, मुझे शादी नहीं करना। वो भी कहता है लेकिन मुझे नहीं चाहिए ऐसी औरत जिसका रिलेशन किसी और आदमी के साथ यहाँ पर है। जाओ यार ये सुन बच्चे, ये तू यहाँ पे रख ले, मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए, मैंने इसके साथ अभी कुछ भी नहीं किया है। हमारे मेकटा को गुस्सा आ जाता है कि एक सेकंड भाई तूने बच्चे किसको बोला साले, वो भी गुस्सा करता है कि साले भाई तूने मुझ साले मुझे कैसे बोला। तो हमारा मेकटा भी एकदम चौंक जाता है क्योंकि जब वो गुस्सा करता है उसकी बॉडी से जो ऑरा रिलीज होता है वो हमारे मेकटा को थोड़ा डरा के रख देता है कि एग्जैक्टली मेरे बाप जैसा खतरनाक ऑरा है। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।